कांसेंट्स में जो होता है वह किसी भी बिल्डिंग को बनाने से पहले जो छलना चाहते है तो तो आज हम उसी वाटर पॉलिशन का अभी इसमें नहीं लेते हैं एर पॉलिशन और नॉइस पॉलिशन उन दोनों की लिविट गौर्मेंट ने क्या सेट की हुई है उसी के बारे में बात करेंगे आज वही बताने बाला हूं कि एर जो एंबियेंट एर क्वालिटी है उसकी इस गौर्मेंट ने कितनी सेट की हुई है और नॉइस के लिमिट कितनी सेट की आई ये वीडियो को करते हैं स्टार्ट ये जैसा मैंने लिखा हुआ है एंबियेंट एर क्वालिटी मोनिद्री मींस जो एर पॉलिशन है जानी जब आपने देखा हुआ कोई भी विल्डिंग जहां चलाते हैं तो उसमें पौर्टरली जो है एर की क्वालिटी चेक कराई जाती है और वो बिल्डिंग के चारों त अगर थीक है रहने के लिए सब्सक्राइब करने के लिए कुछ नबूसमें करना है तो इसमें चैब 12 करमिकर आते हैं जो इसमें नैसेसरी है चेक करने मैं यह लिखा हुआ है 123 से और इसी तरीके से लिमिट के बाद भी मैंने इनके सीरियल नमबर डाल दिये है जैसे अगर इधर देखना हो नमबर तो नमबर पर एक सब्सक्राइब ना हो और मिसमेच ना हो इसलिए उदर भी मार्किंट कर दोड़ी है सबसे पहला है यानि पर्टिकुलेट मैटर 10 और पीम 2.5 पीम यानि पर्टिकुलेट मैटर 2.5 बी चेक किया जाता है पीम 10 की जो पर रखिए जाती है वो रखिए फ्रेंड्स लेस्टें हंडेट होना चीए तो हमारा जो है वो अंडर लिमित है और हम बेडिंग रंकरने के लिए हमें अप्रूबल मिल जाएगा वह सही है तो यह सारी जो इसकी यूनिट्स की क्यों है मैंने यह है माइक्रोग्राम पर है तब तक ठीक है 100 से कम हो 96 90 30 21 कोई भी हो ठीक है और यदि 100 से उपर जाएगा तो जाएगा यानि उसके लिए हमें सीओ को को अप्रूबल नहीं रेगी या वो एयर पोलुक्षिन में आ जाएगा ठीक फ्रेंट प्रेंट फाइट प्रेंट फाइट इकाही सब की माइक्रो होना चाहिए ऐसे ही और जोंकी सी चीज़ करते हैं चैक करते हैं सल्फर डाइओक्साइड एस और तू एयर में मात्रा है वह कितनी होनी चाहिए तो उसकी लिमिट दी गई है एक यानि लैस देन एक होनी चाहिए है यह लिमिट अस्वी से कम होनी चाहिए तो मैंने चाहर दोनों साइट इसलिए जिसके आपको इसके ज़िए नुकसान दायक है चार से कम होनी चाहिए यह 40 नहीं है चार है फॉर पाइंट जी ओ से कम होनी चाहिए लेकिन इसमें एक से से कम होना चाहिए वन माइट्रोग्राम पर मीटर की एक मिटर की एक से ज्यादा नहीं त्रैंस एक से कम होना चाहिए तो ठीक है आप तूशी ओके ऐसे नहीं नौनमर है और उसकी लिमिट्ट वह वह एक स्वस्ती से कम होनी चाहिए और यह लास्ट चीज सब्सक्राइब करते हैं और यह जो है वह एक से कम होना चाहिए यह 12 पारमेटर में नॉर्मली सब वही है जैसे और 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 निकल एनस्टी वेंजी तो फ्रेंट जितने भी हानिकारा कैसे होती है जो हमें यूमिन को या जो भी ऑक्सिजिन ग्राइब करता है उसको नुक्सान दाए होती है तो वह चीज़ें हम इसमें चैक करते हैं आप इसका स्क्रीन सोट लेकर भी रख सकते हैं जिसक इंटर्व्य में कुश्चिन किया जाता है जरूरी नहीं आप यह साथ बता पाओ जब दी कभी पूछा जाएगा यह पूछते हैं कि आप कितने दिन में चैक कराते हो तो आप बोलो क्वाटर यह तीन महिने में एक वार हम चैक कराते हैं और उसके पैरामिटर कौन-कौन से सब्सक्राइब करें तो आप जोड़नी है बारे बता तो अगर आप पांच-छे-साथ भी बतागे तो इंटर्व्य जान जाएगा कि यह चैक रहते हैं इनको मैसिम पता है इसके साथ साथ एर में एंडियंट नॉइस यानि जो साउंड लेबल है कि कितनी आवाज होनी चाह सब्सक्राइब करें तो अगर आप बैसे देखोंगे तो हर जगे का अलग अलग मिल जाएगा कि जहां डीजी रूम है उसका नौइस कितना होना चाहिए यह सब चीज़े आप आपको जादा और कम मिल जाना है लेकिन मोस्ट पॉबली यह चार्ज है अगर आप रेजिदें चला रहे हैं तो उसमें पूछ लेगा डे में कितना नाइट में कितना है अगर आपकी तो उसके डे में कितना होना चाहिए दे के बात करो 65 डीवी अगर डे में है 65 से कम तो ओके है और नाइट में 55 तक परमिश्टी बद है अगर आपका आपका जोगा आ रहा है है यानि साउंड लेवल आ तो से कम है दिन पचितना होना चाहिए और और मैं इंदस्टी की बात करनूं कि इंदस्टी में कितना होना चाहिए दे में 75 बहुत बहुत प्रिकार तो मुझिने चलते रहती है और वह उसमें पर्ट्रों का काम होता है तो उसका बाद ज्यादा हो कि दिया गया है तो और अगर मैं साइलेंस जों की बात करता हूं तो कि अगर आपका साउंड लेवल है तो जैसे आपने देखा होगा कि जहां होस्पिटल में कुछ एडिया साइने जोन में आता है जहां पोल नी जाते हैं आप कम बात करें बहुत कम लेवल रखाया तो वहां पर इसांड लेवल है और चाहिस अगर 40-50 के बीच में सांड लेवल सुल सिर जोन में आता है कि जो ने जो लिमिट फिक्स की है वो कोमर्सिल के लिए इतनी की है आख को पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया होगा अगर और यो सेर लिएक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना गूल और अचले नाइ, और बॉर्ट रॉर्ट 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 रॉर्ट